सारनी थाना क्षेत्र अंतर्गत देह व्यापार, हत्या, अवैध शराब व्यापार, बलात्कार जैसी घटनाओं को लेकर बदनाम शोभापुर अंतर्गत क्षेत्र में मानवता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई। घटना शोभापुर के हालेज कॉलोनी का है, जहां एक अड़तीस वर्षीय नासिर यूनुस उर्फ सोनू अंसारी निवासी हालेज कॉलोनी शोभापुर आरोपी पेशे से ट्रक ड्राइवर है, जिसके द्वारा एक नौ वर्षीय मासूम के साथ दुष्कर्म किया गया, जिसने क्षेत्र को दहला कर रख दिया। एक नौ वर्षीय नाबालिग आदिवासी बालिका को चॉकलेट के लालच में बहला फुसलाकर अधेड़ ने अपने घर बुलाया और उसके साथ दुष्कर्म किया। बालिका की काफी देर तक घर नहीं पहुंचने के कारण लड़की के 12 वर्षीय भाई ने दूसरे बच्चों से पूछताछ की तो बच्चों ने आरोपी नासिर अंसारी के घर पर होने की जानकारी दी, जिसके बाद बालिका का भाई नासिर के घर पहुंचा। तब नासिर बाहर निकला और इसी बीच बालिका रोते हुए घर पहुंची। बच्ची ने अपनी मां को अपने साथ हुए घटनाक्रम की सारी जानकारी दी। इस घटना की जानकारी आस पड़ोस के लोगों को लगते ही भीड़ इकट्ठी हो गई, जिस पर आरोपी की भीड़ ने जमकर पिटाई कर दी, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी को पकड़कर थाने ले आई। मामले को गंभीरता से देख बैतूल पुलिस अधीक्षक सिमाला प्रसाद, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नीरज सोनी सारनी थाना पहुंचे और घटनास्थल का निरीक्षण किया। एसडीओपी रोशन जैन ने बताया कि नासिर और सोनू अंसारी द्वारा नौ वर्षीय बालिका के साथ दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। इस घटनाक्रम की पुष्टि मेडिकल जांच के बाद ही हो पाएगी। थाना प्रभारी रत्नाकर हिंगवे ने बताया कि इस घटना में आरोपी पर कड़ी कार्यवाही की जाएगी। इस घटना की जानकारी मिलते ही सामाजिक हिंदू संगठन के लोगों की थाने में भीड़ इकट्ठा होने लगी और पुलिस विभाग से आरोपी पर कड़ी कार्यवाही एवं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मामा जी के भांजे से दुष्कर्म करने वाले आरोपी के मकान पर बुलडोजर चलाने की मांग कर ज्ञापन सौंपा गया। थाने पहुंचे सभी हिंदू सामाजिक संगठन के लोगों को पुलिस द्वारा आश्वासन दिया गया कि बालिका के साथ हुए घटनाक्रम में किसी भी प्रकार की कोताही ना बरती जाए।